नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में कई राज्यों ने, खासतौर से पंजाब, केरला और राज्यों ने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली। कपिल सिब्बल साहब खड़े हुए, उन्होंने कोर्ट के सामने कहा कि केंद्र सरकार अब राज्य के फाइनेंशियल मामलों में इंटरवेंशन कर रही है। ये आरोप पंजाब तो लगा ही रहा था, ये आरोप Delhi तो लगा ही रहा था, बंगाल लगा ही रहा था, केरला भी इसको लेकर आया। और केरला का कहना, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने पिटीशन के माध्यम से पिटीशन आई है सुप्रीम कोर्ट में, वो कहते हैं कि साहब हमारे फाइनेंशियल मामले में केंद्र सरकार ने दो चिट्ठियां लिखी हैं, दो चिट्ठियां गवर्नर को गई हैं और गवर्नर अब हमारे इंटरनल मामलों में हस्तक्षेप कर रहे हैं और अब गवर्नर हमको स्वतंत्रतापूर्वक बजट पास नहीं करने दे रहे हैं। उनका कहना यह है कि हमने जो बजट में प्रॉमिस किया है राज्य को, वो हम प्रॉमिस पूरा नहीं कर पा रहे हैं। उन प्रॉमिस को पूरा करने के लिए हमको पैसे की ज़रूरत है और पैसा हमारे पास है नहीं, तो ऐसी परिस्थिति में हम कर्ज लेंगे। राज्य सरकार के कर्ज लेने की लिमिट को लगातार केंद्र सरकार का मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस रोक रहा है, इसलिए हमको कर्ज नहीं लेने दे रहे हैं। कर्ज लेकर हम जनता की आकांक्षाओं को पूरा करना चाहते हैं और जनता जो उसको हमने वादा किया है, चुनाव में वादा किया है, बजट में वादा किया है, वो वादे हमारे पूरे नहीं हो पा रहे हैं। या तो केंद्र हमको पैसा दे और नहीं तो हमको कर्ज लेने की अनुमति दे। ये उनका आर्गूमेंट है। ये आर्गूमेंट सेम पंजाब सरकार का भी है और पंजाब सरकार ने तो दो कदम आगे बढ़कर पिटीशन डाली। उनका कहना था कि गवर्नर हमको काम नहीं करने दे रहे हैं और हमारे बजट को पास नहीं करने दे रहे, हमको कर्ज नहीं लेने दे रहे। उनका कहना था, पंजाब सरकार का कहना यह है सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि हमने जो लेवी होती है ना, केंद्र सरकार जो किसान से डायरेक्ट अनाज खरीदती है, अब आप बड़े ध्यान से सुनना, ये कहते हैं कि हम किसानों की सरकार हैं, ये कहते हैं कि हम मजबूलों की सरकार हैं, ये कहते हैं कि हम लोगों को देंगे। ये कह रहे हैं कि केंद्र सरकार जो लेवी करती है, जो सीधा अनाज भरती है, जिसके लिए किसान मूवमेंट पंजाब ने शुरू किया था और पूरे देश में उधम मचाकर रखा था, वो डायरेक्ट लेवी जो की जाती है उसमें हमको टैक्स चाहिए। आप सोच सकते हैं कि केंद्र सरकार अगर अट्ठारह रुपए में खरीदती है तो इनका कहना है कि वो हमें उसमें से कुछ हिस्सा दीजिए क्योंकि आप हमारे राज्य से खरीद रहे हैं। और ये भी यहाँ चल रहा है। अभी उड़ीसा का जो केस आया था बीजेडी का, कि Delhi हाई कोर्ट में उन्होंने कहा कि साहब केंद्र की योजना है और वहाँ का मुख्यमंत्री अपनी फ़ोटो लगाकर बेचता है, उसको योजनाओं को घर घर पहुँचाता है। Delhi हाई कोर्ट ने कहा भाई ये तो सब जगह चल रहा है, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। ये भी होता है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो राशन वितरण किया जाता है वो Delhi में चला गया, तो Delhi की सरकार ने उसका नाम बदल दिया और Delhi की सरकार ने अपनी फोटो लगाकर, केजरीवाल की फोटो लगाकर घर घर पहुंचाना शुरू कर दिया और उसका स्वरूप बदल दिया।
केंद्र ने उनको ऑब्जेक्शन लगाया तो कहा साहब हमें काम नहीं करने दे रहे और हम काम करना चाहते हैं, ये साहब हमारे बीच में बाधा पैदा करते हैं और ये पता नहीं क्या क्या करते हैं, ये तो हमारा काम है, आपने हमको दे दिया, आपकी जिम्मेदारी खत्म, अब हम उसमें क्या फोटो लगाते हैं, क्या टैग लगाते हैं, क्या करते हैं, उसमें क्या योजना लेकर आते हैं या फिर कैसे घर में पहुँचाते हैं, हम तो घर में पहुँचाने का कॉन्ट्रैक्ट उठा रहे हैं, हम घर घर राशन पहुँचाएंगे, लोग राशन की दुकान पर आने के बजाय राशन उनके घर पहुँच जाएगा। लेकिन योजना वो केजरीवाल अपने नाम से चलाएंगे और उसमें बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट दिए जाएंगे, उसमें बड़े-बड़े घोटाले होंगे, जैसे शराब का घोटाला कॉन्ट्रैक्ट में हुआ था। सुप्रीम कोर्ट के सामने इनका कहना यह, मैं इससे पहले इसका एक इतिहास बता दूं, वाजपेयी सरकार जिस समय बैठी थी 1998 में, तो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने यह संकल्प लिया था कि हम जीरो डिफिसिट का बजट पास करेंगे और उसके लिए जो डिफिसिट का बजट भारत में पास किया जाता है, जिसकी वजह से लगभग 2000 डॉलर पर कैपिटा भारत के ऊपर कर्जा हो गया था। तो भैया 2000 डॉलर पर कैपिटा का मतलब होता है लगभग 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए पर व्यक्ति कर्जा। और इसलिए केंद्र सरकार को उस समय हमको याद हो, आपको याद होगा कि चंद्रशेखर की सरकार बैठी हुई थी और वो भारत का जो रिजर्व बैंक का सोना था वो आईएमएफ में गिरवी रखाया था। क्यों? क्योंकि हम कर्जे में चल रहे थे। उसका कारण एक और था, खूब इंदिरा गांधी की सरकार या कांग्रेस की सरकार इस बात पर विश्वास करती थी कि भारत में इकोनॉमी बढ़े नहीं, लेकिन सरकार बांट दे। सरकार कर्ज माफ करती थी, एग्रीकल्चर कर्ज माफ करती थी, लगान माफ करती थी, चुंगी माफ करती थी, सब माफी करती थी और साथ में बांटती थी। ये केंद्र सरकार ने उस समय, कांग्रेस की सरकार ने भारत में उद्योग बढ़े, भारत में व्यापार बढ़े, भारत का उद्योगपति स्ट्रांग हो, भारत में उद्योग स्ट्रांग हो, इस पर कोई चिंता नहीं करी। भारत में विदेशी लोग आकर इन्वेस्टमेंट करें, विदेशी भारत में एक्सप्लोर करें और भारत से कमा कर ले जाएं और भारत के लोग नौकर बने रहें, इसके लिए वो तट-, तटबद्ध थे। और सोनिया गांधी के नेतृत्व में मोहन मनमोहन सिंह जी की सरकार बनी, तो वो सरकार ने तो पूरे ही बंटाढार कर दिया था, भारतीय इंडस्ट्री को जड़ से समाप्त करते हुए चाइना के लिए गेट खोल दिए थे, आप यहां से ले जाओ, चाइना बना कर दे। और अगर हमारा रॉ मटेरियल चाइना ले जाएगा और चाइना बनाकर वहां से देगा तो हमारा क्या होगा? और ईसाई क्या कर रहे थे भारत में? ईसाई तो भारत में दादा भाई नौरोजी ये कह रहे थे कि ईसाई जो भारत में आए उनका काम भी तो यही था, वो यहाँ से रॉ मटेरियल ले जाकर इंग्लैंड में बनाकर दोबारा हमको बेचते थे। 20 रुपए का मटेरियल ले जाते थे और 100 रुपए का बेचते थे, तो बीस रुपये वो 80 रुपए हमसे ले जाते थे। भारत की करेंसी धीरे धीरे खत्म होते होते इस स्थिति में आ गई थी कि आज़ादी के समय एक डॉलर एक रुपया बराबर आ गया था, जबकि भारत की करेंसी पूरे विश्व का, अगर हम आ, पुराने इतिहास की बात करें, हम बात करें अगर मौर्य गुप्त वंश की, तो उस समय 80% विश्व की इकोनॉमी हमने लेकर रखी थी। 80% इकोनॉमी का मतलब समझते हैं कि पूरा विश्व एक तरफ, और अगर पूरे विश्व के पास 100 रुपये की वेल्थ है तो 80 रुपये की वेल्थ केवल भारत के पास थी। इसलिए हर संसार का हर कंट्री भारत की तरफ देखता था, हर कंट्री भारत के साथ व्यापार करना चाहता था, और भारत केवल एक्सपोर्टर था, इंपोर्ट कुछ नहीं करता था।
अब वही स्थिति अंग्रेज जब आया तो उसने क्या किया कि उसने मुगल बैठे, मुसलमान बैठे, तो उन्होंने क्या किया, भारत में कत्लेआम किया, अपनी ऐश करी, बड़े बड़े किले बनवाए और बड़े मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनवा दी और खुद ऐश किया, बस ऐश ऐश ऐश। लेकिन देश के बाहर भारत का सामान नहीं जा पाया। जब ईसाई बैठे तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने सिर्फ इतना सा काम करना था कि भारत में सरकार बनाना और भारत की इंडस्ट्री को, जो लोकल इंडस्ट्री भारत की हुआ करती थी, जो गांव की इंडस्ट्री हुआ करती थी, उसको समाप्त करना और विदेशों में भारत का रॉ मटेरियल ले जाकर वहां से बनाकर दोबारा भारत में बेचना और भारत की वेल्थ ले जाना। 2004 से लेकर 2014 की जो सरकार बैठी उसने भी कुछ ऐसा ही किया। भारत से रॉ मटेरियल चाइना जाए, चाइना से बनकर भारत आए। इसके लिए राजीव गांधी FOUNDATION, इंदिरा गांधी FOUNDATION, ये वो सब में पैसा वहाँ से आता था दान में। और जो राहुल गांधी मतलब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और, और कांग्रेस के बीच में एग्रीमेंट भी कराए थे, तुम यहाँ तुम वहाँ से सामान भेजो, हम यहाँ से लुटवाएंगे। जो वो हमारे क्षेत्रों को कब्जा करते थे तो सलमान खुर्शीद विदेश मंत्री हुआ करते थे, वो वहां जाकर कहा है कि हम आपसे लड़ेंगे नहीं, आप चाहें जितना कब्जा कर लो। इस तरह का कुछ एग्रीमेंट हो गया था जिसका मतलब ये निकलता है। परिणाम भारत गरीब गरीब और गरीब होता चला गया। अब समस्या ये आती है कि जब वाजपेयी सरकार बैठी थी तो उसने रिस्ट्रिक्शन लगा दिए थे। वाजपेयी सरकार ने इन्वेस्टमेंट लेकर आए थे। वाजपेयी सरकार ने जब बम विस्फोट किया और संसार ने बैन लगा दिया भारत पर, तो वाजपेयी सरकार भारत में सब लोगों को बुलाकर कहती थी कि आप आइए और भारत में उद्यम लगाइए। भारत का नौकर नौकर सिटीजन आने को तैयार नहीं था, वहीं रहना चाहता था क्योंकि नौकरी उसको अच्छी लगती, नौकर वो राष्ट्र निर्माण में कोई योगदान नहीं करना चाहता था। लेकिन भारत का जो श्रमिक वर्ग था, जो खाड़ी में काम करता था, भारत का जो श्रमिक वर्ग विश्व में काम करता था, वो वहां से पैसा वेल्थ भारत को भेजता था। लेकिन भारत का जो साइंटिस्ट है, भारत का जो मस्तिष्क है, वो भारत के बाहर जाकर वहां नौकर बनना चाहता है। वो भारत के साथ कुछ अच्छा हो इसके लिए केवल सोचता तो है, बातों में तो उसके भाषण में मिलेगा, लेकिन वाकई में वो कुछ करता नहीं जमीन पर। ये बात चरितार्थ हो रही है। फिर वाजपेयी सरकार ने क्या किया कि जो पुराना सोना था उसको छुड़वाया, आईएमएफ में अपना लोड बढ़ाया, आईएमएफ में हमारी करेंसी बढ़ गई और तब तक वाजपेयी जब चले गए तो फिर से मनमोहन सिंह बैठ गए और उन्होंने आईएमएफ में जो हमारा एडवांस था वो सब खत्म कर दिया, कर्जे में फिर आ गए और फिर कुछ सोना इधर से उधर होने की संभावना मालूम पड़ी। अब मोदी जी की सरकार बैठी तो मोदी जी की सरकार ने 2016 में यह तय किया कि हम डिफिसिट का बजट नहीं उठाएंगे। दुर्भाग्य उनका था कि कोरोना आ गया। कोरोना काल में भी मोदी सरकार का एडमिनिस्ट्रेशन ही था जो पूरे देश को बचाकर ले गया, वैक्सीन के मामले में, उद्योग के मामले में, खाने पीने के मामले में, सब्सिडी के मामले में और भारत में आपूर्ति सप्लाई के मामले में। कुल मिलाकर आफ्टर ऑल भारत सरकार ने उन परिस्थितियों में वो प्रदर्शन किया जो यूएस नहीं कर पाया। यूएस में 10 लाख लोग मारे गए, लेकिन भारत में ना मरने दिया और ना ही भारत, भारत में कुछ कम होने दिया। भारत दोबारा उठकर आया और सिस्टमेटिक चल दिया।
भारत सरकार ने राज्यों के द्वारा लिए गए जो जो फ्रीबीज हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा है फ्रीबीज का, उन केसेस के मामले में संज्ञान लिया और भारत सरकार ने यह तय किया कि हम राज्यों को, राज्य जो कमाते हैं उसी में अपना खर्चा चलाएं, ये फ्रीबीज बांटकर पूरे राष्ट्र को शर्मसार ना करें, नहीं तो कर्जा बढ़ेगा, पर व्यक्ति का कर्जा बढ़ेगा। आप छोट छो, सोचो कि केरला जैसी सरकार ये कहती है, जब से उनकी विजयन की सरकार बनी, केरला की सरकार ये कहती है कि हमारे ऊपर एक लाख सात हज़ार करोड़ का कर्जा है। एक लाख सात हज़ार कुछ करोड़ का कर्जा, आप क्या सोचते हैं? केरला एक छोटा सा, बहुत छोटा सा, भारत के पूर्ण राज्यों में सबसे छोटा राज्य संभवतः वही है। अगर केरला एक लाख करोड़ रुपए का कर्जा लेता है तो UTTER PRADEsh, बिहार और महाराष्ट्र और राजस्थान को कितना लेना चाहिए? बीस बीस लाख करोड़ का, पचास पचास लाख करोड़ का। पंजाब की सरकार कर्जा लेकर बांटना चाहती है। केंद्र ने जब केंद्र का जो वहाँ गवर्नर रहता है उसने साइन करने से बिलों पर मना कर दिया तो तड़पड़ा रहे हैं, कह रहे हैं तुमसे क्या मतलब, राज्य हमारा काम है, हम कर्जा लेकर बांटें। केजरीवाल से इस विषय पर एक इंटरव्यू हो गया था और केजरीवाल से किसी ने पूछ दिया कि पंजाब सरकार ऑलरेडी बहुत घाटे में चल रही है और आप इतने सारे वादे करके आए हैं, ये कहाँ से पूरे करेंगे? और जब आपके पास पैसा नहीं तो आप केंद्र से मांग रहे हो और केंद्र से कह रहे हो हमको पैसा दो, हम फ्री में बांटेंगे, और इस बात का झगड़ा हो रहा है। तो केजरीवाल ने जवाब दिया, तुमसे क्या, तुम आम खाओ, गुठलियों को क्यों क्यों गिनते हो, आपसे क्या मतलब है? सरकार लड़ेगी, केंद्र से लड़े, केंद्र से मांग के लाए, विदेश से मांग के लाए, किसी से व्यापारी से मांग के लाए, किसी से मांग के लाए, सरकार मांग रही है ना, आपको क्या परेशानी है? हमने जो वचन निभाया वो पूरा कर रहे हैं। ये केजरीवाल के शब्द थे। केजरीवाल का हाल तो ये हो गया था कि कोरोना काल में पाँच हज़ार करोड़ की सैलरी बांटने के लिए पैसे नहीं थे और वो केंद्र से कह रहे थे कि हमको पैसे दो तो हम सैलरी बांटे नहीं, हमारे लोग भूखे मर जाएंगे। योजनाएं केंद्र की आती हैं, उनमें घोटाला, शराब में घोटाला, ये घोटाला, कैसे चलेगा? Delhi जैसा राज्य, आप सोचो दो करोड़, एक सौ चालीस करोड़ में से दो करोड़ लोग Delhi में रहते हैं और वो दो करोड़ में से भी वो बिजनेसमैन ज़्यादा है, लेबर क्लास थोड़ा कम है। मैं मान के चलूँ पचास लाख लोग इसलिए रहते हैं क्योंकि Delhi राजधानी है। डेढ़ करोड़ लोग बाकी बचते हैं जो लेबर की तरह काम करते हैं, और दो करोड़ की Delhi में पूरे देश की पूरे देश के ऑफिसेस हैं, कॉर्पोरेट ऑफिस, वो वहाँ टैक्स जमा करते हैं, उसका बंटवारा भी आप करते हैं। केंद्र सरकार ने राज्यों का जो एलोकेशन तीस परसेंट इकतीस परसेंट होता था उसको बढ़ाकर पैंतालीस परसेंट सीधा कर दिया, और आपदा में वो मदद करते ही करते हैं। जब साढ़े बारह तेरह परसेंट सीधा बढ़ा दिया हो तब भी राज्य मांग रहे थे, आज भी राज्य मांग रहे हैं, तब भी राज्य कर्जा उठा रहे थे, आज भी राज्य कर्जा उठा रहे हैं। अगर राज्य कर्जे में ही रहेंगे तो ये कर्जा क्या देश के ऊपर कर्जा नहीं है? क्या ये कर्जा जनता के ऊपर कर्जा नहीं है? या क्या ये कर्जा हमारे आपके ऊपर कर्जा नहीं है?
आप फ्रीबीज सरकार बनाने के चक्कर में दुनिया भर के भाषण दे लो और दुनिया भर के वचन दे लो और बाद में कहो कि साहब हमें कर्जा नहीं लेने दे रहे और गवर्नर हमारे खिलाफ काम कर रहा है, गवर्नर हमको काम नहीं करने दे रहा, गवर्नर तो बड़ा बुरा आदमी है, गवर्नर तो बड़ा खराब आदमी है। ये हमारे राज्यों में चल रहा है। फ्रीबीज का को पूर्ण करने के लिए धन की आवश्यकता होती है और वो धन कहाँ से आए, ये एक बड़ा प्रश्न है। धन कहाँ से आए ये बड़ा प्रश्न है, इसलिए धन कर्ज उठाते हैं ये लोग। व्यापारियों से कर्ज उठाते हैं, विदेशी फंडिंग से कर्ज उठाते हैं, बैंकों से कर्ज उठाते हैं, पोस्ट ऑफिस से कर्ज उठाते हैं, पब्लिक सेक्टर से कर्ज उठाते हैं और कर्ज फाइनेंसर जो फाइनेंस ऑर्गेनाइजेशन है उनसे उठाते हैं, उनमें उनको बॉन्ड इशू करते हैं, उनको कुछ ये वो। कुल मिलाकर आप अपनी इच्छाएं पूर्ण करने के लिए, अपनी सरकार को बरकरार रखने के लिए उद्यम न बढ़ाकर कर्ज बढ़ाते हैं। ऐसा करना केंद्र सरकार ने रोकने का प्रयास किया और केंद्र इसमें पूर्ण शक्ति के साथ उसको रोक रही है। इसलिए गवर्नर इस समय सबसे खराब व्यक्ति इन सरकारों के नज़र में हैं। मेरा मानना है इस पर एक बाकायदा कानून पास कर देना चाहिए। केरला राज्य सरकार ये कह रही है, बड़े उससे कह रही है कि साहब देखिए, हमने जो बजट में प्रॉमिस किए हम सैलरियां नहीं दे पा रहे हैं, हम अपने खर्चे नहीं उठा पा रहे हैं। मतलब राज्य सरकार बिना कर्ज लिए खर्चे नहीं उठा पा रही है, तो राज्य सरकार क्यों है, क्यों आप सरकार बनाकर बैठे हैं और आपको सरकार चलाने का अधिकार क्या है? अगर आप राज्य की सैलरियां नहीं दे सकते हैं, आप राज्य में व्यवस्था नहीं बना सकते हैं, तो फिर आपको, आपको ये बताइए कि क्या अधिकार है कि सरकार आप चलाएं। सरकार वो होनी चाहिए राज्य बचाए और बचाकर केंद्र की केंद्र को भी दे, ताकि वो सिक्योरिटी पर इन्वेस्टमेंट कर सकें, ताकि वो फॉरेन पॉलिसी पर इन्वेस्टमेंट कर सकें, क्योंकि आफ्टर ऑल उद्यम तो राज्य में लगे हुए हैं ना, तो केंद्र सब कुछ कैसे मैनेज करेगा ये समझ में आना चाहिए। इसलिए राज्यों के ऊपर ये भी लगा देना चाहिए कि राज्य के बजट का 20% केंद्र के पास जाएगा ही जाएगा, और ये राज्य की जिम्मेदारी बनती है कि वो केंद्र को दे, केंद्र राज्य को नहीं देगा, राज्य केंद्र को दे। 1822 से पहले की भारत की इकोनॉमी कुछ ऐसी ही थी। हर गांव में कुछ कमाते थे, हर गांव में जो प्रोडक्शन होता था उससे कुछ बचता था, वो जनपद में जाता था। सारे जनपद के गांवों से इकट्ठा होकर जो बचता था वो राज्य में जाता था, राज्यों से जो इकट्ठा होकर बचता था वो केंद्र के पास जाता था और केंद्र उसको अपनी सिक्योरिटी पर खर्च करता था, केंद्र उल्टा पैसा नहीं देता था। इसीलिए भारत की जो दुर्दशा है वो इसलिए है क्योंकि राज्य सदैव कर्जा मांगते हैं और राज्य अपनी मनमानी पूरी करने के लिए उद्यम नहीं करते बल्कि कर्ज मांगते हैं। ये एक बुरा स्वभाव है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट में ये लोग आए हैं और सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस भी जारी कर दिया है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।